हांजी मेरे भारत वासियों साशिकार नमस्कार असलाम अलेकम नम बुधाय जय भीम जय भारत मेरे भारत वासियों मैं आप सबी का थे दिल से धन्य वश्य को बहुत क्यार दिया और 19 क रोड़ लोगों के बीच में वह वीडियों को आप लोगों के वारे और्य वेडियर कर दिया मैं आप का तैह दिल से धन्य वाद करता हूँ कि हिंदू-मुस्लिम सिख इसाई आपस में है भाई-भाई भारतवाशियों में इस बड़े फकर से यह नारा लगाना चाहता हूं लेकिन एक चीज़ साथ में यह भी क्लियर करना चाहता हूं कि हम लोग भारतिये हैं और समाजिक तोर पर एक हैं लेकिन धार्मिक तोर पर हम लोग अलग-अलग हैं तो कि धर्म हमारे अलग-अलग है और कोई भी एक धर्म कल को उठकर के यह बोल रहा है या बोलता है कि वो इस भारत देश को एक धर्म का राश्ट्र बना देंगे तो ऐसा तो कतई भी सोचना उस धर्म वालों के लिए गलत होगा और पाप होगा कोई भी एक धर्म इस देश में अपने धर्म का राश्ट्र नहीं बना सकता यह तो गलत फैमी अपने दिमाग से निकाल के ही फैंक दो हिंदू मुस्लिम सिख इसाई आपस में है भाई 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 भारतिय होने की वज़ा से समाजिक तोर पर हम एक हैं लेकिन धर्म के नाम पर हम अलग अलग है हिंदू धर्म अलग है, मुसलिम अलग है, इसाई अलग है, बुदिस्ट अलग है, सिक्ध धर्म अलग है, और ये सभी धर्म किसी एक धर्म में से नहीं निकले, एक तो ये गलत फैमी में कुछ लोगों की दूर कर देना चाहता हूँ, इसे समाधिक तोर पर एक हैं, और हम एक रहना पड़ेगा और इसपर बिना गुजारा भी नहीं होगा, अहाँ तो समाधिक तोर पर एक हैं, एक दूसरे के धर्मों की हम इजड़क करें, एक दूसरे संगठनों के लोग अतंकी संगठनों के लोग और सेश भारत देशका अतंकी संगठन है और इन्होंने आगे अपने ब्रांच बनाई है शिव सेना शिव सेना हिंदोस्तान बज रंग दल विश्व हिंदू परिशद विश्व हिंदू वाहनी परशूराम सेना तो मैं अपने मूल निवासी छे हजार 643 जातियां जिनके जनम का जो टेवा बना हुआ है वो सभी लोग अपना अपना टेवा निकालो जिनके टेवे के में वर्ण के अंदर आपका वर्ण शूद्र लिखा हुआ है तो मैं उन शूद्रों को 85 प्रतिश्व शूद्रों को 6743 जातियों में बड़े हुए शूद्रों को एक बार बोल दूँ कि तुम लोग हिंदू नहीं हो हम मूल निवासी हिंदू नहीं है हम हिंदू धर्म की रिस्पेक्ट करते हैं इज़त करते हैं सनमान देते हैं लेकिन हम हिंदू नहीं है हमारा हिंदू धर्म के साथ समाजिक तोर पर हमारा लिंक है हम उनकी इज़त करते हैं समाजिक तोर पर हम भारतिये होने की वज़ा से हम इज़त करते हैं हम एक हो सकते हैं लेकिन धार्मिक तोर पर हम हिंदू नहीं है तो मैं अपने सभी वालमी की चमार और जितने भी मूर्णवासी हैं उनको एक चीज़ कहना चाहता हूँ कि भाईयो आपको यह जो आरेसेस के जितने भी ब्रांचे संगठन है यह हिंदुतव को खत्रा है हिंदुतव को खत्रा है बोल करके आपको emotionally blackmail करके आपको अपने संग परदानगिया देते हैं और आप मूर्ग बनके इनके सगठनों में जाते हैं और आप लोग बावासाइब भीम्राव अमेड़कर जी के सपने को चूर चूर कर देते हैं मैं आपकी गलत फैमी दूर कर देना चाहता हूँ इस पेज को ध्यान से दिखिए यह भारत की वर्ण व्यस्ता है भारत के अंदर चार वर्ण है ब्रामन छत्य वैश शूद्र राइट मैं तो इसी बात कर लूँ फिर उसके बाद मैं यह दबार दिखाऊंगा प्रीस कभी कोई अमित शर्मा कभी कोई धीपक शर्मा है इस तरह के पतनी यह टटपूंजिये से बाड़े के टटू यह भारत के अमन शांती को भंग कर रहे आए दिन हिंदुतव को खत्रा बोलकर के यह बढ़ुए लोग भारत का महौल खराब कर रहे और इनके उपर कोई लगाम ही नहीं इनके गले में कोई भाई पट्टा ड बहुत सारे शर्मा लोग इनी को भाई खत्रा क्या है यहीं लोग बोलते हैं कि हिंदुतव को खत्रा है तो अमिद्शर्मा मींस ब्रामन दीपक शर्मा मींस ब्रामन तो यह कितने लोग है कितने परसेंट लोग है साधे तीन प्रतिशत तो भाई ब्रामन सिर्फ साधे तीन प्रतिशत लोग है इस भारत के अंदर ठीके चलिए छत्रिये छे परसेंट वैश यानि बाणिया साड़े पांस प्रतिशत चलिए मैं मान लेता हूं कि ये भी इनको मानते हैं ये इनका साथ देते हैं ये हिंदू अपने आपको कहल लबाते हैं तो मैं अपने छत्री भाईयो से पूछना चाहता हूं कि भाईयो छत्री भाईयो हम आपकी बड़ी इज़त करते हैं एक परशूराम जी हुए थे आपने ब्राह्मनों का क्या विगार दिया था कि ब्राह्मन परशू राम ने आपके वंश को तीन बार खतम कर दिया था ऐसा आपने क्या विगार दिया था परशू राम जी का या ब्राह्मनों का कि प्रामन परशू राम जी ने देखे मैं उनको जी करके वोड़ा हूं मैं इन टटपूंजी ये भाड़े के टटू दीपक शर्मा या अमित शर्मा जो भारत का महौल ख़राब करते हैं और हिंदू तब को खत्रा बोलते हैं मैं उन्हीं से पूछना चाहता हूं कि दीपक श खतम कर दिया था ऐसा च्टरियों ने क्या कर दिया था ब्रामनों का यह मैरा एक संवाल है यह मेरे समस्त जो मेरे हिंदू भाई अगर देख रहे हैं तो मैं हमसे क्वेश्चिन प्ठब करना चाहता हूं जो च्रू यह जो च्रू वरन से हैं वो मुझे जवाब जरूर दें कि आपने क्या बिगाड़ा था इतिहास ढूंड़ना और आप अपने बुज़र्गों से पूछना कि आपने क्या बिगाड़ दिया था इनका एकली दरसल आपने कुछ बिगाड़ा नहीं है एकली ये हजारों सालों से पूरे भारत के लोगों के उपर राज करना चाहता है महात्मा गांधी कौन नहरू कौन इंद्रा गांधी कौन राइट तो परशूराम कौन तो इनके उपर पतनी पूरे भारत के उपर पूरी दुनिया के उपर राज करने का इनके उपर एक जनून सवार है तो परशूराम जी भी ये थे और उन्होंने चत्रियों का वद करा दिया मैं चत्रियों आपको सल्यूट करता हूं मेरे भाईयों कि आपका वजूद आज भी है सलाम है चत्री भाईयों को क्या आपका वजूद आज भी है तीन बार परशुर राम जी ने खत्म कर दिया था आपके वजूद को उसके बार्जूद आपका वजूद है यह पूछिएगा जरूर किसी ब्रामन से या आपने बजर्गों से यह एक बिजनसमेन तबका है इसाब किताब में नकुन प्रापर्टी ख्रीदना बिल्डगे बनाना हम इनको भी सलाम करते हैं दिमागी लोग है यह दिमाग हमारे पास भी है बाई आईएस आईपीएस हमारे भगवान डॉक्टर बावा साह भीम्राओं मेडकर जी ने ऐसा हमें जागरुक कर दिया कि आज आईएस आईपीएस हमारे लोग भी है राइट तो छेहजाट साथ सो तरतालिस जातियों वाले शूद्रों ओबीसी बीसी एसी एस्टी आप लोग हिंदू नहीं है ठीक है तो आप लोगों ने राइसस के ये जो आतंकी सहित्न है सिक्षों की खातर पद परदानगीयों की के खातर मैं अपनरे वालमी क्यों से चमारों से भाईव के पिया गयाना यह वर्ण बहुत अपने आपको समझदार और बड़ा उम्धा समझता है इसी वज़ा से तो इनका वी वजूद खतम करने की कोशिश की गई लेकिन आज भी इनका वजूद है सल्यूट है चत्रियों को तो 6743 वाले जो शूद्र है जातियों वाले आप लोग समझदार बनो और इनके किसी भी आतंकी सिंगतन का हिस्था मत बनो अच्छा यह बोलते थे कि सिक जो हैं हिंदूओं का हिस्था है तो भाई सिक हिंदूओं का हिस्था नहीं है जब यह ब्रावन शूद्रों को मंदिरों में नहीं जाने देते थे तो सबसे पहले बेदी कुल के गुरुनानक देव ऐसे हिंदू होए जिन्नों ने इनके अत्याचारों को देखते हुए शूद्रों की लड़ाई लडई और शूद्रों को सिख बना दिया जब शूद्रों को मंदिर में नहीं जाने देते थे ये लोग और शूद्रों के सिर के ओपर कपड़ा नहीं होता था शूद्र नंगे रहते थे बिचारे मेहनत काले हो गये थे तो नानग सहब ने शूद्रों के सिर के ओपर सड़े साथ मीटर की दस्तार सजा दी तो शूद् भी है वो शूद्र है शूद्रों को सिक बनाया था और इनके प्राबर तो कि जब ये मंद्रों में नहीं जाने देते थे तो इनको बोला कि आप अपनी धरंशाल अपने गुर्द्वारे लग बनाओ आज इनकी ब्राबरी करता है ये और पगड़ी से तकलीफ जादातर इन्ह इन्होंने इसने बुद्ध धर्म का सत्यानास ही कर दिया था लेकिन आज भी बुद्धिस्ट है और शूद्र ही बुद्ध बुद्ध धर्म को अपना रहे हैं ठीक है जी ये धर्म ये भी अलग है ये हिंदूर का हिस्सा नहीं है राइट शाप टेल क्रिश्चन मुसलमान भाईयो हिंदूतों का खत्रा नहीं है खत्रा हुआ था 1984 के अंदर सिख्ध हमको जब दिली के अंदर गले में टायर डाल डाल के सिख्धों को मारा गया था उनकी बेटियों से उनकी बहु बेटियों से ब्लातकार किये गये थे सरकों के उपर और वो हिंदूओं ने किये थे और वो लोग कुछ लोग बोलते हैं कि हमने बचाया नो जगदीश टाइचलर इवन अमिता बच्चन ने भी माईक लेकर के एक अनॉंसमेंट की थी और वो हमारे पास सबूत है उसने भी कहा था कि जब कोई बड़ा पेड़ गिरता है तो आ गोद्रा कार्ण हुआ था जब मुसल्मानों को मारा गया था साइज तक मुझे बताओ कहां को एंदूओं को खत्रा है हिंदूब को खत्रा है हिंदू नहीं तो हिंदू नहीं है। 85% लोग, 85% लोगों का भगवान डॉक्टर बावा साथ भीम्रहों अमेंड कर है। जिसकी वज़ा से आज आप लोग खुल करके सास लेते हो, आपकी बेतियां महफूज है। शुद्रो, मेरे धलित भाईयों, आप हिंदू नहीं है। तो मैं अपने समस्थ मुल्वा सी भाईयों कुसे कहना चाता हूँ। और मुस्लमानों से भी बोलना चाता हूँ कि आप हमारे भाईय हैं। हिंदू मुस्लिन सीख के साई आपस में हैं भाई भाईय। लेकिन हमारा धर्मिक तौर पे हम अलगलग है समाधि कोतोर पे हम एक है अभी। बढ़ुए दीपक शर्मा करके अल्ला के बारे में बात चीत कर रहा था कि जिस अल्ला का बाप कुण है और को आई अल्ला वह गुरू परमात्मा औरarthy एक है। इसका कोई भाप नहीं है और नानक साब भी कहते हैं नानक एको सिम्रिये जो जल्थल रया समाई दुझा का है सिम्रिये जो जम्मेते मर जाए अबे बढ़ुए धीपक शर्मा तू भी आगया एकली कसूर तेरा नीए भाई धीपक शर्मा। तु ये साड़े तीन परसंद में आता है का वो एक कीड़ा है तुम लोगों के अंदर तो यह गोड़ रहा है कि अल्ला का बाप को नहीं है और जिसका बाप नहीं होता है उसको क्या कहा जाता है अभी अभी यहां पे बेटिया भी देख रही हूंगी इसलिए मैं घाली नहीं निकलना चाहता हूं कि हमारे गुरुओं कि तेरे को जिस दिन मुसलमन मुसलमन अभी शांत है भारत देश्का और जिस दिन कोई सरफिला मिल गया तेरे चीठधड़े उड़ जाएंगे चीठध़े तो मैं मुसलमन भायों से बोलना चाहता हूँ कि भाईयो ऐसे बाड़े के टटूओं के उपर जो आर एसे के दल्ले हैं इनके उपर आपने इनकी बातों को इंगोर करो इनको इनौर कर दिया करो कि दीपक शर्मा अमित शर्मा चंडीगर का कोई तट्टू आर एसस का शिर्व सहना का दल्ला भाई भाई भारत देश में अमन शांती है शांत रहने दो अगर हमले होते हैं दलितों के उपर होते हैं अगर किसी मुसलिम मानने किसी दलित को मार दिया तो उसको हिंदू और मुसलिम का बना करके अख़बारों में मीडिया ये बना दिया जाता है एक भी हिंदू के उपर कभी कोई हमला नहीं होता है हमले होते है तो धलितों के उपर धलित हिंदू नहीं है धलित हिंदू नहीं है ठीक है तो मैं दीपक शर्मा और जो भी अगर भारत के अंदर जितने भी मेरे हि वे अगर देख रहे हूं तो मैं उनसे पुछना चाहता हूं कि अन्ला के बार पुछा कि इसका बाप नी इंए और जिसका बाप नहीं होता उसको क्या बोला जाता है तो मैं आप सबसे पूछता हूं कि भगवान शंकर जी के पिता जी का नाम पता है किसी को शिपले-णाप को ठेस नहीं पुचा रहा हूं कि यह 85 प्रतिशत मूलनवास्यों की आवाज बनके मैं पूछ रहा हूं कि इनके पिता जी का नाम बता दीजिए दिपक्षर्मा तू अल्ला के पिता जी का पूछ रहा था मैं इनके क्योंकि इनको हम सब लोग भगवान कहते हैं आप भी अलुग लिए में इसमें अगर लगता है किस वीडियो में कुई मैंने इसी विदेन के बाहर जाकर के कोई बात बोली है तो अगर कोई गलत बात बोली है मैं उसकी सजा का हगदार हूँ ठीकिन मैं अपने बावासा भीमराओं बेड़कर जी के सविधान से और सविधान की रक्षा भी करूँगा अपने आगरी सुवाचों तक और सविधान से प्यार भी करता हूँ और सविधान के दारे में राके ही हाँ अगर ये शब्द मेरे मुझ से कोई मैं थोड़ा जजबाती हो गया था और मेरे मुझ से ये दल्ला शबद निकल गया था उसके लिए मैं माफी चाहता हूँ हाथ जोड़ करके ये माफी इसलिए क्योंकि पहुंसरी बेहन बेटिया भी मेरे को देख रही है लेकिन कहीं न कहीं दलाल तो है RSS पैसा देती है और इसमें काम करने वाले लोग भड़काते हैं क्योंकि उन्होंने अपने RSS के बड़े-बड़े आकाउं को वो वीडियो बना करके भेजनी होती है दिखानी होती है तभी उनको पैसा आएगा अनित शर्मा कोई है अभी ब को मैमोरेंडम देना था और मिलेको ऐससपी पे भी हरानगी हो अगये है और वह बता रहा था था तो कि यहां पर किसी अपर शिवसेनिक का कोई कोई मैरेज पहलेश होगा तो बोले थे कि मैरेज पहले समा जाए क्योंकि डरते तो हैं यह लोग डर्पोग है यह पिल्कुल तो वो ऐसे स्पी को बोला था कि इधर आ करके हम वीडियो बनाएंगे तो आ जाओ कि वहां पे पुल पे वो खड़े हुए हैं और हमारी पीष्टी कर रहे हैं यह आप ही की वीडियो में बाई देखा हम लोगों ने हैं आप दर्पोक और डर्पोक सिख और पंजाबी क्या होते हैं बबर शेर शूद्र शेर है बाबा साथ भीम्राव मेड़कर जी ने कहा था एजूकेशन पढ़ाई वो शेर नी का दूद है जो पिएगा वो शेर की तरह दाड़ेगा मेरे आत्मिक पिता है साथे कमाल कलगिया वाले गुरुगोवे सिंग जी और धर्म राजिनितिक पिता है डॉक्टर भाबा साथ भीम्राव अमेड़कर गुरेंदर सिंग अकवाल नाइन एट सेवन सिक्स फोर जीरो वान नाइन एट जीरो और हजारों लोग जानते हैं कि गुरेंदर सिंग अकवाल ने अगर ये नंबर पिछली वीडियो में भी दिया था उसका नंबर कभी बंद नहीं जाता वह दर्पौक नहीं वह सूर्मा है बबर शेर हूं मैं सहीवे कमाल कलगिया वाले और डक्टर बावा सब भीमरा अंबेड करका सचिकाल नमस्कार असलाम अलेकम नम बुद्धाए जैवालमी की जैगोर रविदास जैवंदी छोड कभी सहब जैमसी की जैभीम जैभारत वह है गरुजी का खालसा वह है गरुजी की फते बोले इसान हाल सब स्रियकाले झालसा वह है गरुजी की जैभारत